एक आदमी घोड़े पर कहीं जा रहा था और घोड़े को ज़ोर से प्यास लगती है। कुछ दूर कुएँ पर एक किसान बैलों से हट चलाकर खेतों से पानी लगा रहा था। यानी बैल चलते पानी निकलता और फिर वो पानी को अपने खेतों में डालता। मुसाफिर कुएँ पर आया और घोड़े को रहट से पानी पिलाने लगा। पर जैसे ही घोड़ा झुककर पानी पीने लगता कि वो रहट की ठक ठक की आवाज़ से वो डर जाता। फिर आगे बढ़कर पानी की फिर कोशिश करता और फिर उस आवाज़ से वो डर जाता। मुसाफिर कुछ देर ये देखने लगा और उसके बाद उसने किसान से कहा कि अपने बैलों को रोक दो ताकि मेरा घोड़ा पानी पी सके। उसकी ठक ठक की आवाज़ से वो घबरा रहा है। किसान ने कहा कि जैसे ही बैल रुकेंगे, कुएँ में से पानी आना भी बंद हो जाएगा। इसीलिए पानी तो इसे ठक ठक की आवाज़ के साथ ही पीना पड़ेगा। प्रिय साथियों, ठीक ऐसे ही हमारी ज़िंदगी में बहुत सारा शोर, ठक ठक, हलचल बंद हो तभी हम भजन करें, संध्या करें, वंदन करें, अपना कोई काम करें। और आप इसे भूल जाइए कि ये जीवन की हलचल कभी बंद होने वाली है। मन की तृप्ति अगर आप चाहते हैं तो इस आवाज़ के साथ ही आपको जीना पड़ेगा, वरना हम घोड़े की तरह हमेशा ही जीवन में प्यासे रह जाएँगे। अपनी ज़िंदगी के सारे काम करते हुए, सभी दायित्व, रेस्पॉन्सिबिलिटीज निभाते हुए प्रभु सुमिरन में लगे रहना ही जीवन है। ये ठक ठक तो चलती रही, इसलिए आप उस शोर को मत सुनिए जो आपके आसपास है। दिल की आवाज़ सुनिए और काम पर लगिए। यही आज का सफलता का गुरु मंत्र है। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 9 फरवरी गुरुवार आज का राशिफल। आपके गुरु जो सबसे बड़े माँ बाप के रूप में हैं, आपको आशीर्वाद दे। आपके गुरु जिन्होंने शिक्षा और दीक्षा दी है, उनका आशीर्वाद ऐसा रहे कि आज का दिन आपका बन जाए। मेरे प्रिय साथियों, आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो आप मुझसे 11 फरवरी को दिल्ली, 12 फरवरी को भोपाल में मिल सकते हैं। 18 फरवरी सूरत बड़ौदा, 19 फरवरी अहमदाबाद, 25 फरवरी मुंबई, 26 फरवरी पुणे और मार्च और अप्रैल का शेड्यूल आ जाएगा। लेकिन 13 से 17 मई में मैं सिंगापुर रहूँगा, आप चाहें तो वहाँ पर पर्सनली मिल सकते हैं। आज सबसे पहले गुरु मंत्र में बात करेंगे बिजनेस और जॉब में अगर कोई गिरावट आ रही तो दूर करने का गुरुवार का विशेष उपाय। छह राशि बाद मैथोलॉजी स्पेशल बात करेंगे, आखिर गंगा में ही क्यों बहाई जाती है अस्थियाँ। कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में बात करेंगे चंद्रमा और शनि की युति के विष दोष के बारे में। लेकिन शुरुआत गुरु मंत्र से। अगर आपके बिजनेस और जॉब में कोई गिरावट आ रही है तो आप आज के दिन मेरे प्रिय साथियों पीले रंग के कपड़े पहनिए और काली हल्दी, ग्यारह अभिमंत्रित गोमती चक्र, एक चांदी का कोई भी सिक्का और ग्यारह अभिमंत्रित धनदायक कौड़ियाँ बांधकर 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय जाप करते हुए आप उन्हें जहाँ पर अपनी एलमीरा है, जहाँ पैसे रखते हैं, वैल्यूएबल चीजें रखते हैं, वहाँ रख दीजिए सात दिन के लिए। और अगले गुरुवार को इसे किसी जरूरतमंद व्यक्ति को या मंदिर में दान कर दें। इससे जॉब और बिजनेस में प्रोग्रेस शुरू हो जाएगी। चंद सेकंड आप लोगों को लूँगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर।
आज पूरे दिन चतुर्थी तिथि रहेगी और आज रात को दस बजकर छब्बीस मिनट तक उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र और फिर हस्त नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी योग, आनंद आदि, सुनफा और बुधादित्य योग के साथ तो मिल ही रहा है, लेकिन आज एक नया सुकर्मा योग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग, वृषभ, सिंह, वृश्चिक और कुंभ है तो शश योग का लाभ मिलेगा। मेरे प्रिय साथियों, आज पूरे दिन चंद्रमा कन्या राशि में रहेंगे और आज के दिन शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में तो वो दो बार मिलेंगे। सुबह सात से आठ शुभ का चौकड़िया और शाम को पांच से छह भी शुभ का चौकड़िया। कोशिश करिएगा दोपहर को डेढ़ से दोपहर तीन बजे तक राहुकाल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न किए जाएं। आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं। पुरानी मानसिक और शारीरिक कोई बीमारी है तो आज गुरु बल इतना प्रभावशाली रहेगा आपका वो दर्द खत्म हो जाएगा। अगर आप construction, properties, building material, mining का काम करते हैं, ब्रोकरेज का काम करते हैं, बड़ी कंपनी से ऑर्डर, नए लोगों से मुलाकात और जितना फिरोगे उतना चरोगे, यानी ट्रैवल करिए, ऑर्डर मिलेगा, बिजनेस ग्रोथ पकड़ेगा। वर्क प्लेस पर पॉजिटिव थिंकिंग, पॉजिटिव एटीट्यूड आपको आज आगे रखेंगे। सकारात्मक सोच स्वर्ण की खोज के समान है, जो इसे खोज लेता है उसका जीवन मूल्यवान हो जाता है। सोशल मीडिया, सोशल लाइफ पर आज आप बहुत इन्वॉल्व रहेंगे और कहीं ना कहीं मेंटल स्टेबिलिटी रहेगी। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर के साथ जल्दीबाजी में कोई भी डिसीजन मत लीजिए। फैमिली में सभी की बातों को मानने में ही आज आपकी भलाई है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आज कंसंट्रेशन बरकरार रहा और टाइम टेबल के अनुसार चले तो एडवांस और एक्स्ट्रा पढ़ाई कर लेंगे और खेल भी आगे बढ़ेगा। वृषभ राशि, आज आपको एक स्टूडेंट बनना है, कुछ नया सीखना है, कुछ नया करना है और इसके लिए आप तैयार और तत्पर हो जाएं। और इसके लिए आपको जैसे स्टूडेंट पढ़ते हैं और एग्जाम देते हैं वैसे ही आज का दिन आपके लिए अग्नि परीक्षा का है। बिजनेस में आपके प्रोडक्ट को नई पहचान दिलाने के लिए social media, research and development की एक टीम तैयार करिए। यह नींव का पत्थर साबित होगी। वाशी, सुनफा और सुकर्मा योग के बनने से वर्क प्लेस पर आप अपने काम को करने में, लोहा मनवाने में सफल होंगे। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ शब्दों पर कंट्रोल करिए, वरना आपके लिए आज कुछ मुसीबत आ सकती है। कठोर वचन बुरा है क्योंकि यह तन और मन दोनों को जला देता है और मृदुल वचन अमृत वर्षा के समान है। सेहत में सुधार है, एक्स्ट्रा और एडवांस में काम करिए। फैमिली के सहयोग से आपके रुके हुए काम कंप्लीट होंगे। जनरल एग्जाम या कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए आज पुराने पेपर सॉल्व करना शुभ रहेगा। फैमिली के साथ आने वाले शुभ और मांगलिक कार्य, ट्रैवल या किसी स्पेशल खर्चे की प्लानिंग आज हो सकती है। मिथुन राशि, जमीन और जायदाद के मामले सुलझेंगे, चाहे वो खरीदना या बेचना हो, रेनोवेशन, डॉक्यूमेंटेशन हो, इस पर विचार करिए। मेहनत और डेडिकेशन के बाद भी आपको बिजनेस में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा, लेकिन आप मेहनत का साथ न छोड़ें, सफल अवश्य होंगे। एम्प्लॉयड पर्सन के प्रमोशन या ट्रांसफर के मामले में कुछ अड़चन आ सकती है। सरकारी महकमे से जुड़े हुए लोगों से आज कहीं न कहीं उलझने की संभावनाएं बचिए। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर में किया गया प्रॉमिस पूरा करिए, पीछे मत हटिए। आलसी व्यक्ति का ना वर्तमान होता है ना भविष्य होता है, इसके आलस्य को त्यागना पड़ेगा। फैमिली में रिश्तों को संभल कर निभाएं, क्योंकि आज आपके जुबान की वजह से कुछ गड़बड़ हो सकती है। राजनीति से जुड़े हुए लोगों की कोई बात आपको बुरी लग सकती है। आज जो लोग इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे हैं, लॉ की पढ़ाई कर रहे हैं, नीट की तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा समय। प्रॉब्लम फेस करने के बाद आप उससे बाहर निकल जाएंगे। कर्क राशि, साहस, करेज और एंथुसियाज्म, कुछ करने की तमन्ना, सुबह से ही उत्साह अगर रखा और थोड़े रूटीन को बदला तो ये दिन आपका है। बिजनेस में सोच समझ कर लिए गए फाइनेंशियल फैसले और इमोशंस को बाहर रखेंगे तो फायदे में रहेंगे। वर्क प्लेस पर आपको अपनी एक्टिविटीज पर ध्यान देना चाहिए, ना कि दूसरों पर आज ज्यादा नजर लगाएं। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर की मदद से आज आपकी कोई प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। फैमिली के लोगों के बीच कोऑर्डिनेशन अच्छा बिठाने से आपको आज बहुत अच्छा फील होगा। ऑफिशियल हो या अनऑफिशियल, ट्रैवल में थोड़ी तकलीफ आ सकती है, लेकिन अगर ट्रैवल को प्लान करोगे तो मुसीबत वैसे भी सब पर आती है। कोई बिखर जाता है, कोई निखर के बाहर निकला है और निकलता है और आप निखर के बाहर निकलेंगे। मेडिकल स्टूडेंट के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है। भविष्य को बेहतर बनाने के लिए आज कुछ स्पेशल करना होगा। सिंह राशि, सत्कर्म, पुण्यकर्म, कुछ ऐसे काम जो आज आपको आगे रखे, आपकी इमेज को बेहतर करने का काम करे, वो सब आप करने वाले हैं। Industrial business, construction, properties, manufacturing से जुड़े हुए लोगों को न्यू टेक्नोलॉजी अपनाने की सलाह दी जाती है। नए ऑर्डर टेंडर पर काम करिए, नए लोगों की एक टीम बनाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। वर्क प्लेस पर इलीगल एक्टिविटीज, आलस्य, लेट लतीफी और लापरवाही आपको तकलीफ डाल सकती है। मेरे प्रिय साथियों, अलस्य कुतो विद्या, अविधस्य कुतो धनम, अधनस्य कुतो मित्रम, अमित्रस्य कुतः सुखम। अर्थात आलसी को विद्या कहां, अनपढ़ मूर्ख को धन कहां, निर्धन को मित्र कहां और अमित्र को सुख कहां। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने प्रोजेक्ट को समय पर कंप्लीट करने के लिए आज हर काम को डेडलाइन तय करके काम करिए। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ सरप्राइज गिफ्ट, सरप्राइज कुछ हो सकता है। फैमिली के साथ स्पिरिचुअल एक्टिविटी, दान, पूजा पाठ, धर्म कर्म के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा। सेहत को लेकर दिन नॉर्मल है। कन्या राशि की बात करते हैं। बौद्धिक विकास होगा, कुछ नया पढ़ना, सीखना और आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और आईक्यू और ईक्यू लेवल बेटर होगा। App developer, web developer, social media पर मार्केटिंग करने वाले लोग, ऐसे लोग जो किसी प्रकार की IT professionals जुड़े हुए हैं, उन लोगों को जॉब और बिजनेस में अच्छी ग्रोथ हाथ लगेगी। साथ ही आप किसी अन्य स्थान पर भी कोई आउटलेट ओपन करना चाहते हैं, नए लोगों से मीटिंग करना चाहते हैं, कोई भी आज शुभ और काम स्पेशल करना है तो सुबह सात से आठ और शाम को पांच से छह के बीच में करिए। वर्क प्लेस पर आपका हेल्पिंग नेचर सभी को आपकी तरफ अट्रैक्ट करेगा। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ बातचीत करते समय पोलाइट रहिए, वरना झगड़ा बढ़ सकता है। फैमिली में आपकी सभी के साथ अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। आने वाले चुनाव, आने वाले स्पेशल दिनों के लिए आज आपको रूपरेखा बना लेनी चाहिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपनी डाइट पर कंट्रोल करिए, अच्छी नींद लीजिए, आपके सारे काम बनते चले जाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, आइए छह राशि बाद मैथोलॉजी स्पेशल बात करते हैं कि आखिर गंगा में ही क्यों बहाई जाती है अस्थियां। ऐसा माना जाता है कि गंगा नदी को श्री कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त है, जिसके तहत मरने वाले की अस्थियां गंगा में बहाने से उस मृत आत्मा को भगवान श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त होती है। अगर किसी ने बुरे कर्म किए हैं और उसकी अस्थियां गंगा में बहाई गई है तो उसे स्वर्ग की प्राप्ति होगी, लेकिन वहां रहने का समय उसके कर्मों के आधार पर निर्धारित होगा। अस्थियों में हड्डियां मौजूद होती है जिनमें कैल्शियम और फास्फोरस भरपूर मात्रा में पाया जाता है। साथ ही पानी की फर्टिलिटी पावर को भी बढ़ावा देती है। ऐसे में भारत की सबसे बड़ी नदी गंगा के जल में फर्टिलिटी पावर बरकरार बनाए रखने के लिए और गंगा में मौजूद जीवों तक खाना पहुंचाने के लिए और तो और गंगा के आसपास की भूमि को उपजाऊ बनाए रखने के लिए गंगा में अस्थियां विसर्जित की जाती हैं। बात करते हैं तुला राशि की। कानूनी दावपेच थोड़े सीखिए, थोड़ा कुछ ऐसा करिए जो आपको लीगली अवेयर कर सके। Hotel, motel, restaurant, food and beverages, ऐसा काम जो ब्रोकरेज से संबंधित है, डेली नीड से संबंधित है, उस काम में आपको कुछ नया करना पड़ेगा, तभी आपके लॉस की भरपाई होगी, प्रॉफिट बढ़ेगा। वर्क प्लेस पर किसी काम को लेकर की गई ओवर एक्सपेक्टेशन आपके काम को बिगाड़ सकती है। ट्रैवल के समय कठिन परिस्थिति आ सकती है, पूरा प्लान करके ट्रैवल करिए। फैमिली में फाइनेंशियल कोई तकलीफ आ सकती है, इसलिए मनी को मैनेज करिए और साथ में परिवार के साथ बैठकर कॉस्ट कटिंग और आने वाले खर्चों पर बात करना शुभ रहेगा। पैसा सब कुछ नहीं है, लेकिन सब कुछ के लिए पैसे के लिए जरूरत, पैसे की जरूरत जरूर पड़ती है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ मन में थोड़े विचार बुरे आएंगे, एक फियर आएगा, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता रहेगी। जनरल एग्जाम हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए आज अपने पुराने पेपर को सॉल्व करना शुभ रहेगा। सर दर्द, बदन दर्द आपको परेशान करेगा, अच्छी नींद लीजिए। वृश्चिक राशि, अपने नैतिक मूल्य, जिम्मेदारी और कर्तव्यों को निभाने के लिए आज पहल करिए। जो लोग कपड़े का बिजनेस करते हैं, ज्वेलरी का बिजनेस करते हैं, कोई लग्जरी प्रोडक्ट का बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं, उस प्रोडक्ट में, उस काम में उनको आज ग्रोथ मिलेगी। नए लोगों को हायर करिए। वर्क प्लेस पर जो आपके पीठ पीछे बुराई करते हैं, फालतू की बातें करते हैं, आप उनकी तरफ ध्यान दोगे तो आप अपने काम से पीछे रह जाओगे। चुगली करना उसका काम होता है जो खुद किसी काम में काम के नहीं होते हैं। होम लोन, पर्सनल लोन के लिए कहीं आज अगर आप अप्रूवल के लिए जाते हैं, कुछ काम करते हैं, फाइल आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो आज का दिन शुभ है। किसी को बोलिए मत, सिर्फ अपना काम करिए। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर में आ रही परेशानियों का आज अंत हो जाएगा। बेहतर रिजल्ट प्राप्त करना चाहते हैं स्टूडेंट तो अपने टाइम को वेस्ट करने वाली जितनी चीजें हैं उनको आज हटा दीजिए। आज आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है, कोई नया साथी मिल सकता है। धनुराशि, लगातार काम करना, वर्कोहॉलिज्म, काम करना नशा आपके भीतर रहेगा। वाशी, सुनफा और सुकर्मा योग के बनने से love partner, life partner, business partner में आज आपको ध्यान देना पड़ेगा, कुछ अच्छी चीजें आप करने वाले हैं। और आज पीसफुल लाइफ जीना है तो शांत और मौन रहना पड़ेगा। वर्क प्लेस पर, न्यू प्रोजेक्ट पर बॉस आपको कोई अच्छे सजेशन दे सकते हैं। आप अपने दिल की बात अपने कलीग या बॉस से शेयर कर सकते हैं। फैमिली के साथ लग्जरी लाइफ जीने के लिए आने वाले दिनों में खर्चा करने का योग बन रहा है। सामाजिक स्तर पर आप द्वारा किए गए काम की सराहना होगी। एक्टिविटी जो भी करते हैं उस पर दूसरों की नजर है, ध्यान रखिए। स्पोर्ट्स पर्सन की आज परफॉर्मेंस खराब हो सकती है। ट्रैवल करते समय सेहत का विशेष ख्याल रखें, अपने सामान का ध्यान रखें। चोरी और सेहत खराब होने का कुछ खतरा नजर आ रहा है। मेरे प्रिय साथियों, बात करते हैं मकर राशि की। समाज, परिवार, गली मोहल्ले, सोशल मीडिया, सोशल लाइफ पर थोड़ा ध्यान दीजिए। आपकी इमेज बेहतर होना जरूरी है। बिजनेस का रेवेन्यू जनरेट करने के लिए टीम का हौसला बढ़ाते रहिए। वर्क प्लेस पर टाइम मैनेज तो हम कर नहीं पाएंगे, टाइम के साथ खुद को मैनेज कर लिया तो आज आपके काम गति पकड़ेंगे। जब तक हम समय का प्रबंध, समय का प्रबंधन नहीं कर सकते तब तक हम और भी कई बार बहुत सारी चीजें खो देते हैं। अपनी सेहत का विशेष ख्याल रखिए। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर के साथ मौज मस्ती, एंटरटेनमेंट और प्यार, इश्क और मोहब्बत बढ़ेगा। फैमिली में चल रही प्लानिंग आपके पारिवारिक रिश्तों को नई ऊंचाई देगी। जनरल एग्जाम हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सेल्फ एनालिसिस करिए और अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को पहचान कर, अपनी क्वालिटी को पहचान कर आज का दिन डिजाइन करिए। ऑफिशियल हो या अनऑफिशियल ट्रैवल की संभावना है। बात करते हैं कुंभ राशि की। आकस्मिक परिवर्तन, अचानक आपके आसपास कुछ परिवर्तन होंगे या जो परिवर्तन आपके काम के उन्हें अपनाइए। कान को भी आज आराम दीजिए। ऐसी बातें जो आपके काम की नहीं है उन्हें मत सुनिए। बिजनेस में आगे बढ़ने के लिए समय समय पर डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर और मार्केट रिसर्च करना जरूरी है और अपने काम को सोशल मीडिया पर जरूर लगाइए और नुकसान की भरपाई आप आज कर सकते हैं। वर्क प्लेस पर फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए किए गए प्रयास आपके हाथ में कुछ काम आएंगे और प्रयास नए सिरे से करिए। परिवार में अचानक से कोई पैसे की तकलीफ या कोई पैसा आपसे मांग सकता है, ख्याल रखिएगा। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर की कोई जिद आपको तकलीफ में डाल सकती है, इसलिए प्यार मोहब्बत से इस मसले को हल करिए। जिद चाहे कैसी भी हो, बस इतना याद रखें कि किसी का दिल दुखाने वाले ना हो। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आज अच्छे डिसीजन लेंगे और फैमिली में, करियर में कुछ ना कुछ ऐसा करिए जो कम्युनिकेशन गैप ना रहे। शरीर की जांच पड़ताल करिए, न्यूट्रिशन, विटामिन, प्रोटीन की कहीं कोई कमी तो नहीं है। मीन राशि, शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर, वरना लव पार्टनर, वो भी नहीं तो दोस्तों के साथ बॉन्डिंग मजबूत करिए। वाशी, सुनफा और सुकर्मा योग के बनने से बिजनेस में फाइनेंशियल रिलेटेड प्रॉब्लम थोड़ी सी सॉल्व होगी और थोड़ी बाकी रहेगी। आपका बिजनेस गति पकड़े, इसके लिए आप हर काम को समय से पहले करिए। आपके चेहरे पर इसी से खुशी लौट आएगी। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर की फीलिंग को समझिए और प्यार, इश्क और मोहब्बत रखिए। कोई भी प्रकार का वैर विरोध मत रखिए। भाषाओं का अनुवाद हो सकता है लेकिन भावनाओं को नहीं, इन्हें समझना पड़ता है। फैमिली में आ रहे बदलाव आपको शुभ संकेत देंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज समय की बारीकी समझिए और अपने काम को नए अंदाज में पूरा करिए। वर्क प्लेस पर आपको कोई सरप्राइज मिल सकता है। जॉइंट और मस्कुलर पेन वापस आ रहा है, ख्याल रखना पड़ेगा। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में बात करते हैं शनि चंद्रमा की युति के बारे में। शनि और चंद्रमा अगर आपकी कुंडली में किसी भी घर में साथ में है तो कई बार व्यक्ति खुद पर विश्वास नहीं करता है। उसको किसी बात को कहने, एक्सप्रेस करने में झिझक और डर रहता है। ऐसे लोग इंट्रोवर्ट होते हैं, अपना लैपटॉप, अपना कंप्यूटर, अपना मोबाइल, अपना कमरा, इसी में व्यस्त रहते हैं। अपमान, रोग, दरिद्रता और कई बार बदनामी का डर रहता है। ऐसे लोग कई बार डिप्रेशन के ऐसे शिकार हो जाते हैं कि गलत काम भी कर बैठते हैं। इसलिए अगर ऐसा कुछ है तो उनको आप सांत्वना मत दीजिए, उन्हें तैयार करिए, उनके साथ खूब अच्छी बातें करिए। ऐसे लोगों के बहुत ज़्यादा दोस्त नहीं होते हैं, दोस्त लंबे समय तक रहते नहीं हैं और धोखा भी ऐसे लोगों को बहुत मिलता है। आप चेक करिए कहीं आपकी कुंडली में दुर्योग तो नहीं। वैसे आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ को लेकर मुझसे पर्सनली मिल भी सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट से भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। सुरक्षा आज के जीवन की, आज के दौर की सबसे बड़ी प्राथमिकता है। माँ बाप चाहते हैं कि बच्चे सुरक्षित रहे, बच्चे चाहते हैं कि माँ बाप सुरक्षित रहे। नौकरी करने वाला व्यक्ति चाहता है कि मेरी नौकरी सुरक्षित रहे, व्यापार करने वाला व्यक्ति चाहता है कि मेरा व्यापार सुरक्षित रहे, पत्नी चाहती है कि पति अपने जीवन में सुरक्षित रहे। हम सब अपने आसपास दुश्मनों से, नकारात्मक ऊर्जा से सुरक्षा चाहते हैं। तो चिंता नहीं, चिंतन कीजिए, क्योंकि भोलेनाथ के आशीर्वाद से हम लाए हैं आपके लिए सुरक्षा कवच, वो भी रुद्राक्ष के साथ। 18 फरवरी महाशिवरात्रि के पावन अवसर पर हम आपके नाम से सिद्ध करके आपको सुरक्षा कवच भेजेंगे, जिसे धारण करके या अपने पास रख के आप अपने जीवन को सुरक्षित बना पाएंगे। इसके लिए आप अपना नाम, अपने माता पिता का नाम, अपना गोत्र हमें भेजिए। उसके बाद हम इसे सिद्ध और प्राण प्रतिष्ठित करके आपके द्वार तक पहुंचाएंगे। एक बार जरूर बोलिए जय शंकर।